मैं Astrologer Shikha Jain आज आपके साथ तीन नंबर को लेके डिस्कस करूंगी। तीन नंबर मूल्यांकन का। तीन नंबर मूल्यांकन की मैंने पहले भी वीडियो बना रखी है बहुत डिटेल के अंदर। अगर आपको कुछ जानकारी चाहिए तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। पर आज हम तीन की तो बात करेंगे, लेकिन आज हम बात करेंगे डेट बारह को जो पैदा हुए हैं बच्चे, इक्कीस को जो पैदा हुए हैं और तीस को जो पैदा हुए हैं व्यक्ति, क्योंकि इन सब का नेचर अलग-अलग होता है, इन सब का बिहेवियर अलग-अलग होता है, इन सब का भाग्य अलग-अलग होता है। और तो और कई बार देखा गया है कि बिल्कुल अलग प्रवृत्ति के होते हैं। थोड़ा बेसिक तो उनका वही होता है, क्योंकि तीन क्या है, तीन किस किस चीज़ को प्रेजेंट करता है, ज्ञान को, थोड़े ज्ञानी टाइप अपने आप को दिखाते हैं ये लोग, और होते भी हैं, ऐसा नहीं है दिखाते हैं, पर थोड़ा सा दिखावा ज़्यादा आता, आ जाता है इनके अंदर। थोड़ा सा अपने आप को मेंटेन रखना, अपने आप को, अपने हाई स्टैंडर्ड को थोड़ा सा अपना दिखाना, थोड़ा सा दिखावे की इनकी प्रवृत्ति होती है। और थोड़ा सा ये झूठ भी कभी-कभी बोलते हैं। दूसरा इनमें हाँ ये कहेंगे कि इनमें ज्ञान की बहुत ज़्यादा आदत होती है, इन, होता है इनके अंदर। और दूसरा पढ़ाई के लिए बहुत सीरियस होते हैं। कई बार देखा गया है कि कई बार लड़की बहुत पढ़ी लिखी होती है, उसके लिए तीन नंबर वाली लड़की बहुत पढ़ी लिखी है, उसके लिए लड़का ढूंढने में बहुत दिक्कत आती है, क्योंकि उसका मैच नहीं मिल पाता, उसके विचार उसके साथ नहीं मिल पाते। तो तीन नंबर वालों के साथ बहुत इस चीज़ का दिक्कत आती है। आ, इनके लव रिलेशन हो किसी के साथ, आप गेस भी नहीं कर सकते हैं, आप पता भी नहीं लगा सकते हैं कि ये किसके साथ इन्वॉल्व हैं। दूसरी चीज़, इनके विचारों को, ये अपने विचारों को बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन करना चाहते हैं, क्योंकि गुरु हो गए ना, तीन नंबर किसका है, गुरु का है। दूसरा, आप देखेंगे कई बार इनका माथा बहुत चौड़ा होता है, चौड़ा माथा होगा तो विचार भी बहुत आएंगे उसके अंदर, पर ये देखना होता है कितने विचार लागू हुए, कितने नहीं हुए, कितने व्यर्थ ही चले गए। कुंडली, इसके अंदर हमारी कुंडली भी बहुत मैटर करती है। एस्ट्रोलॉजी के अंदर कुंडली चार्ट के अंदर हमारी गुरु की पोजीशन देखना बहुत ज़रूरी है। तो हमें Numerology के साथ साथ थोड़ा सा अपने चार्ट पे भी फोकस करना चाहिए कि उसके अंदर गुरु की पोजीशन हमारी कैसी है। अगर गुरु अच्छी पोजीशन में है, आपका अच्छे घर का स्वामी है, अच्छी जगह बैठा है, तो वो आपको लाइफ की ऊंचाइयों तक ले जाएगा, आपको विद्या का इतना सागर देगा, बहुत ही आपको अच्छी शिक्षा, उच्च शिक्षा, उच्च सरकारी नौकरी और आपके अंदर हर टॉपिक पे बात करने की क्षमता होगी। तो गुरु की पोजीशन देखना भी बहुत ज़रूरी है। बाकी चलो आज हम नंबर्स की बात कर रहे हैं, तो अब हम बात करते हैं बारह नंबर वालों की। एक और दो बारह किससे मिलके बना है? सूर्य और चंद्रमा से। तो ये लोग थोड़े से पहले काम कर लेते हैं, बाद में सोचते हैं। पहले तो पिल जाए, मान लो किसी ने कुछ काम बोला, सोचेंगे नहीं, सबको अपनी इम्पोर्टेंस दिखाने के लिए पहले काम करने लग जाएंगे, उस काम को ख़त्म करेंगे और फिर बाद में सोचेंगे अरे यार ये काम गलत था कि ठीक था। ये लोग घर के जो हेड ऑफ द फैमिली होगा उसके आसपास घूमते रहते हैं, मतलब थोड़ा सा शायद ये कह सकते हैं चमचागिरी टाइप करते रहते हैं कि शायद हम इनकी नज़रों में आ जाएं, शायद हम इनके गुड लिस्ट में आ जाएं। ये बॉस के भी आसपास अपने घूमते रहते हैं, बॉस ने काम किया तुरंत उसमें लग जाते हैं, पहले एक्शन लेते हैं बाद में सोचते हैं, क्योंकि एक नंबर क्या है, सूर्यदेव का नंबर है। तो काम ईगो इनके अंदर होती है, ईगोइस्टिक होते हैं थोड़े से ये। अगर किसी ने कुछ कह दिया तो सब कुछ छोड़ छाड़ भी देते हैं, बाद में सोचेंगे तो बाद में ना कि क्या नेगेटिव है क्या पॉजिटिव है, तो ये चीज़ तो वो बाद में सोचते हैं। थोड़ा सा दूसरों की मदद भी ये करने में आगे रहते हैं, लेकिन पहले अपना सोचते हैं, पहले अपना फर्स्ट प्रेफरेंस ये अपने आप को देते हैं कि मैं ठीक हूँ तो फिर मैं दूसरों की मदद करूँगा, क्योंकि ये एक नंबर इसमें सूर्य का है और दो चंद्रमा का है। कई बार ये काम करने के बाद इनका दिमाग में ये सोचते रहते हैं, सोचते रहते हैं, कर दिया जोश जोश में कर देंगे, लेकिन फिर बाद में सोचते हैं क्या मैंने अच्छा करा, क्या मैंने बुरा करा, क्या मैंने गलत करा, क्या मैंने सही किया। जबकि तीन नंबर वाला ऐसा नहीं सोचता, वो कहता है मैंने कर दिया और मैंने ठीक करा और हो गया। लेकिन बारह नंबर वाला सोचेगा ज़रूर कि आपके, आपने, मैंने ये काम ठीक करा है कि नहीं किया है, क्या मुझे करना चाहिए था कि मुझे नहीं करना चाहिए था। बिना सोचे समझे कई बार ये किसी काम में कूद पड़ते हैं, या किसी मान लो रिश्ता है उसमें कूद पड़ेंगे, बिना सोचे समझे किसी रिलेशन में कूद पड़ेंगे, लेकिन बाद में सोचेंगे क्या ये बंदा मेरे विचार इससे मिल रहे हैं कि नहीं मिल रहे हैं, मैं इसके साथ एडजस्ट हो पा रहा हूँ कि नहीं हो पा रहा हूँ। फिर उसे छोड़ने के लिए भी इनके मन में बहुत उथल पुथल रहेगी, बहुत ज़्यादा ये परेशान हो जाते हैं, क्योंकि चंद्रमा का भी नंबर है, सोचेंगे ज़रूर और मन से सोचेंगे तो ये परेशान भी बहुत जल्दी हो जाते हैं। तो इसलिए इनको थोड़ा सोच समझ के फैसला लेना चाहिए, पहले सोचना चाहिए फिर फैसला लेना चाहिए।
तो हम अब हम बात करते हैं 21 नंबर वालों की, दो और एक नंबर। दो नंबर पहले आ गया, एक नंबर बाद में आया है। तो पहले सोचेंगे, बाद में काम करेंगे। भाई किसी को जल्दी हो तो कहीं और जाके काम करा लो, पर हम पहले सोचेंगे, पहले विचार फिर एक्शन। ऐसा नहीं है एकदम से काम में कूद जाते हैं। तो दोनों के नेचर में देखिए आप कितना डिफरेंस हो गया बारह नंबर वाले में और इक्कीस नंबर वाले में। इसमें चंद्रमा का नंबर पहले आ गया, तो पहले क्या आ गई, सोच आ गई इंसान की, और एक नंबर बाद में आया तो बाद में क्या आ गया, एक्शन आ गया। तो इसलिए पहले सोचेंगे, बाद में उस चीज़ के ऊपर एक्शन लेंगे। अगर वो ठीक होगा तभी कार्य को करेंगे, नहीं तो नहीं करेंगे। अगर उनके घर का कोई बड़ा भी कोई काम कह रहा है, अगर उन्हें ठीक लगेगा, उनकी समझ में आएगा, उन्हें अच्छा लगेगा, तभी वो उस कार्य में पड़ेंगे, नहीं तो नहीं पड़ेंगे। अगर उनकी नॉलेज, उनकी पढ़ाई से संबंधित कोई काम है और वो उसके विपरीत जाके कोई काम हो रहा होगा, तो वो उस काम को करने की कोशिश क्या, मतलब उसको अवॉइड ही करेंगे। वो कहेंगे कि ये काम हमारा नहीं है, हम नहीं करेंगे। हालांकि वो चाहे उस काम को कर भी सकते होंगे, लेकिन पहले वो अपना सोचेंगे कि मैं इसको कर सकता हूँ कि मैं इसको नहीं कर सकता। अगर वो उस काम को अच्छे से नहीं कर सकते होंगे, क्योंकि इनको परफेक्शन भी चाहिए, एक तो गुरु हो गए, कोई गलती ना हो जाए, ये बहुत सोचते हैं। दूसरा, एक नंबर सूर्य का भी आ रहा है और दो नंबर मन का भी आ रहा है, मन ना दुखी हो जाए और सूर्य से थोड़ी बेइज्जती ये लोग बहुत जल्दी महसूस कर लेते हैं, तो हमारी कहीं पब्लिकली बेइज्जती ना हो जाए, तो अननेसेसरी कामों में नहीं घुसते हैं ये लोग। जो काम इनके बस में होता है वही करते हैं, अगर इनका गुरु अच्छी पोजीशन में है। अगर ख़राब पोजीशन में है फिर तो ये कहीं भी घुस जाएंगे। तो अच्छी पोजीशन में गुरु का बहुत रोल होता है, क्योंकि पढ़ाई हमारी गुरु से बहुत मैटर करती है। कहीं ना कहीं हमारी पढ़ाई गुरु के ऊपर बहुत निर्भर करती है, क्योंकि हमें शिक्षा कौन देता है, गुरु ही तो देते हैं। तो गुरु का अच्छा होना बहुत ज़रूरी है। ये लोग डांस में, म्यूज़िक में तीन नंबर वाले बहुत अच्छे होते हैं। कुछ भी चीज़ सीखने पे आते हैं तो बहुत अच्छे से सीखते हैं, क्योंकि ईश्वर ने दिमाग तो दिया ही है ना तीन नंबर वालों को, और ज्ञान का इनका लेवल अलग ही होता है, चाहे वो किसी भी चीज़ में हो। पढ़ाई में होंगे तो पढ़ाई में, खाना बनाने में होंगे तो खाना बनाने में, डांस में होंगे तो डांस में होंगे। थोड़ी सी इन्हें गॉसिप की आदत होती है, जगह जगह बैठ के बातें करना इन्हें बड़ा अच्छा लगता है, चुगलियाँ करना भी बहुत अच्छा लगता है। तो ये इनका बेसिक नेचर है।
पर 21 सालों में एक काबिलियत होती है, वो कोई भी मामला हो उसको झट से सुलझा लेते हैं, चाहे वो पारिवारिक हो चाहे वो ऑफिस में हो। वो अपने अपनी परेशानियों को हटाते हुए आगे लाइफ में बढ़ते हैं और बहुत अच्छे से अपनी लाइफ को मैनेज करते हैं। ये इनमें अच्छी क्वालिटी है, परवाह नहीं करते हैं ज़्यादा। अब हम बात करते हैं तीस नंबर वालों की।
अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
तीस, तीन और ज़ीरो, फिर वही तीन नंबर आ गया, बट लेकिन ज़ीरो भी है। ज़ीरो एक गहराई है, बहुत ही गहराई। ये लोग ईश्वर में बहुत विश्वास रखते हैं, भगवान की पूजा आराधना में बहुत विश्वास रखते हैं, किसी भी चीज़ को करने में ये ज्योतिष में भी बहुत विश्वास रखते हैं। <clears throat> ऑकल्ट साइंस में इनकी एक विशेष सी रुचि होती है, चाहे इनको समय मिले चाहे ना मिले, ये अपने काम को, ये उस काम को थोड़ा सा वक्त दे ही देते हैं। किताबें पढ़ना इन्हें बहुत पसंद होता है, किताबें पढ़ के ये अपना खाली टाइम किताबों में निकालते हैं। दूसरा, इनमें ईगो नहीं होती है, ये दूसरों की मदद भी करते हैं और उसको कोई एहसान भी नहीं दिखाते हैं। जैसा जो होता है उसको वैसा ही उससे के साथ बिहेव करते हैं, अपने आप को ज़्यादा वो नहीं, बड़ापन नहीं दिखाते हैं। तो ये बड़ी सहनशीलता इनके अंदर होती है। धैर्य इनके अंदर कमाल का होता है, ये बहुत धैर्य रखते हैं। किसी चीज़ को करने के लिए, किसी काम का नहीं हो रहा हो तो ज़्यादा उत्तेजित नहीं होते हैं, उसके अंदर वेट करते हैं, उसको धीरे-धीरे समय पे हो जाएगा, इनका ये प्रवृत्ति होती है। और दूसरा, ये अपने कमियों को और अपनी अच्छा, अगर इनके अंदर कमियां हैं तो ऐसा नहीं है कि उनको छुपाएंगे, उनको पूरा करने की कोशिश करेंगे। अगर कोई अच्छाई है तो ऐसा नहीं है उसको बड़ा चढ़ा के बताएंगे, ऐसा नहीं होता। हाँ, अपने कामों को एक्सप्लेन ज़रूर करते हैं, क्योंकि गुरु है तो वो एक्सप्लेन तो करेंगे ही। एक्सप्लेन करने की प्रवृत्ति इनकी बहुत सॉलिड होती है और ये अच्छे से बातों को एक्सप्लेन करते हैं, बताते हैं दूसरों को। अगर कोई इनके पास मदद मांगने के लिए आ जाए, उसको हल निकाल के देने में ये सक्षम होते हैं, बहुत अच्छे से उसका हल निकालते हैं, उसकी मदद करते हैं। अगर कोई बच्चा इनके पास पढ़ने के लिए आ जाए तो उसको बहुत अच्छे से पढ़ाएंगे, उसकी हेल्प करेंगे। और ये बहुत ही अच्छे लेखक होते हैं, बहुत ही अच्छे ये राइटर होते हैं, बहुत ही अच्छे रीडर होते हैं। तो ये लोग अपनी गहराइयों में घूमते रहते हैं, बस इनके अंदर कमी होती है। कई बार ये इतनी गहराइयों में उतर जाते हैं चीज़ों की, तो वो उस चीज़ के पी, उस चीज़ का तत्व, उस चीज़ का मतलब लॉजिक ही ख़त्म हो जाता है, पर फिर भी उस चीज़ के गहराइयों को लेके घूमते रहते हैं, घूमते रहते हैं। तो ये थोड़ा सा इनको अपने लिए सोचना चाहिए। अगर तीस नंबर वाला किसी चीज़, किसी आध्यात्मिक ज्ञान के पीछे पड़ जाए तो वो उस चीज़ को पा सकता है। वो उस चीज़ के लिए अगर थोड़ी सी मेहनत करे तो वो उस चीज़ में सफल हो सकता है। तो आज हमने बात करी तीन नंबर वालों की। देखा ना, सबका व्यवहार अलग-अलग होता है, सबका भाग्य अलग-अलग, सबके काम करने की क्षमता अलग-अलग। आगे भी हम इसी तरह अपनी वीडियोस लेकर आते रहेंगे। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। Thank you.